अब है हलो फ्रेंड्स आज मैं एक यह रेसेपी लेके आए हूं भेज केटलेट के आप लोग एक बार जरूर। ट्राइ किज़ेगा और अदे आप लोग नए हैं मेरी चेनल पर तो प्लीज मेरे चेनल को सस्क्राइब किज़ेगा एक प्यारा सा कोमेंट किज़ेगा और किने दीन आलो आपने अपने दीन है और अद्रक लाशन अग्री मिर्स का पेस्ट बनाना है कि इसको ग्राइंड कर लिए और ग्राइंड करके मैं साइड कर दी मैं पेन को मॉझ पर चरहा दी हूं मैं मुऊंखुली फ्राय कर लेती हूँ मैं फ्लेम पुल लोकर करके मुऊंखुली फ्राय करके धर ली हूँ इसके बाद हडी मीर्ट से डालना है यह ज्यादा तीखी नहीं है हरी मिर्च, इसलिए मैं थोड़ा ज्यादा डाली हूँ, उसके बाद एक बड़े साइज का प्याज डालना है, इसको भी फ्राय करना है, अच्छे से ज्यादा ब्राउन नहीं करनी है, उसके बाद मैं इसमें पेश्ट डाल दी हूँ, हरी मिर्च इसको भी फ्राइ कर लेती हूँ फ्राइ हो जाने के बाद इसमें हल्दी गरम मसाला और लाल मिर्च डाल देना है इसके बाद मैं आलू डाल देती हूँ आलू बॉइल करके मैं रखी थी उसको मैंस कर दी हूँ मैंस करने के बाद इसमें मैं डाल देती हूँ इसके बाद मैं चुकंदर और गाजा डाल देती हूँ मैं इसको लास्ट में इसलिए डाली हूँ इसके बाद सब्सक्राइब कर रहे क्योंकि चुकंदर जल्दी कल जाती है इसलिए मैं लास्ट में इसको डाली हूँ इसके बाद सब्सक्राइब कर देती हूँ मिलाने के बाद मोंखली डालके मैं सीधे इसे नीचे उतार दूँगी ठंडा होने के लिए उसके बाद मैं कटले तयार करूँगी मैं एक फिर से बड़ाशा बाउल लेली हूँ उसमें मैं तेन से चार चम्मच आरा रोट डाली हूँ आप इस मैदा का भी भोल बना सकते हैं लेकिन अडरा रोट थो थोड़ा अच्छी होती है मैं आडरा रोट को भोल ली हूँ और मैं सुजी लेली हूँ आप ब्रेट कृम्स भी ले सकते हैं कटलेट बना लेती हूँ मैं ओयल ले लहाएल इस लिललिए भुरा हाथ बिल में लगा लूखी किसे हुञा गटलेट बना दिथे हाथ में शटे नहीं है मैं छोटी छोटी लोई कर लेती हूं और इसमें कटलेट का एक सेफ दे देती हूं इसको इस तरह से फिर से शूची का एक कोट चरहा लोँगी फिर से इसमें घोल डालूँगी फिर से मैं एक कोट चरहा दते हूं मैं इस इतरह से पनाके सब रखती हूं फिर मैं फ्राय करूंगी मैं उतने से मैं 25 बना ले थी अब मैं पैन चरहा दी हूँ ज़रूरत नहीं थी इसमें मैं नहीं डाली हूँ अब मैं इसे मीडियम फ्लेम करके मैं इसे तर लूँगे अब यह हूगे हैं मैं इसे निकाल लेती हूँ मैं इसे तर से सारे कटलेट को फ्राइ कर लूँगे मैं दोर के दिखाती हूँ यह बहुत ही अच्छी बनी है देखे बहुत ही अच्छी बनी है आप लोग एक बार जरूर ट्राइ कीजेगा हादी आपको अच्छा लगे तो एक कोमेंट अच्छा सा कर दीजेगा एक लाइक दे दीजेगा तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियों बार